Good morning ma'am, good morning my dear friends, myself ABHIJIT BHADRA. Today I am going to give my presentation. Uh, my topic is lesson plan, essential features, advantages, constructivist approach. ये रहा हमारे कंटेंट्स। इसके बाद देखते हैं मीनिंग क्या है, लेसन प्लान की मीनिंग क्या है। A teacher's plan for teaching an individual lesson. ये हमें ये बताता है कि टीचिंग प्लान क्या होता है ना, एक टीचर की प्लान होती है एक इंडिविजुअल लेसन को पढ़ाने के लिए। Successful execution of any work can not be done until it is pre planned and well organised. Successfully कोई काम नहीं हो सकता जब तक वो काम प्री प्लान और वेल ऑर्गेनाइज्ड ना हो, मतलब अच्छे से व्यवस्थित ना हो, तब तक वो काम सक्सेसफुली नहीं हो सकता। Lesson plan is the pre active phase of teaching learning process. Lesson plan teaching learning process का प्री एक्टिव फेज है, जहां ये तीनों, अ, टीचिंग लर्निंग ये तीनों कंटेंट्स है, जो कि वह है प्लानिंग, एग्जीक्यूशन और इवैल्यूएशन। ये तीनों मेन चीज़ इसके अंदर है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। एक टीचर, एक, एक टीचर को प्लान करना पड़ता है, उसके बाद वही चीज़ को एग्जीक्यूट करना पड़ता है और उसके बाद इवैल्यूएट करना पड़ता है कि उनने, उन्होंने क्या एग्जीक्यूट किया और स्टूडेंट ने कितना कैच किया। उसके बाद डेफिनेशन देखते हैं। लाटर we stands ने डेफिनेशन दिया था, अ, लेसन प्लान के ऊपर। उन्होंने दिया था a lesson plan is actually a plan of action in many way the the effective teaching depends upon it. उसके बाद विनिंग एंड विनिंग ने दिया था, अ, क्या दिया था, daily lesson planning involves defining the objectives, selecting and arranging the subject matter and determining the method and procedure. उसके बाद देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक क्या है, लेसन प्लान की लक्षण क्या है। ये लेसन प्लान क्या होती है ना, प्री प्लान होती है, पहले से प्लान होती है। उसके बाद creating teaching learning environment. Lesson plan क्या करता है ना, क्रिएट टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट, एक शिक्षण का एनवायरनमेंट क्रिएट करता है, एक शिक्षण का माहौल क्रिएट करता है। Helps to achieve instructional objective, ये हेल्प करता है, किस लिए हेल्प करता है ना, इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। Carries teaching in systematic order, lesson plan क्या करता है, कैरेज, कैरीज करता है, क्या कैरी करता है ना, टीचिंग को सिस्टमेटिक ऑर्डर में फर्स्ट से लास्ट तक कंप्लीट कैसे हो सकता है उसी को ये वहन करता है। Makes teaching learning process very effective, जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होती है उसको ये इफेक्टिव बनाता है। कौन बनाता है ना, लेसन प्लान बनाता है। उसके बाद देखते हैं एसेंशियल features. लेसन प्लान के लिए ये चार एसेंशियल features है। पहला है ऑब्जेक्टिव्स, दूसरा है कंटेंट, तीसरा है मेथड और फोर्थ पे है इवैल्यूएशन।
लेसन प्लान में ये चारों एसेंशियल features क्यों हैं? क्योंकि जब एक टीचर लेसन प्लान बनाता है तो पहले देखता है कि स्टूडेंट्स को कौन सी कौन सी चीज़ अच्छी लग रही है। मानो स्टूडेंट को स्टोरी टेलिंग मेथड अच्छी लग रही है, या लेक्चर मेथड अच्छी लग रही है, या प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड अच्छी अच्छा लग रहा है, तो वही चीज़ को लेकर उनको क्या करना पड़ता है, एक टीचर का ऑब्जेक्टिव्स तैयार करना पड़ता है। और उसके साथ साथ अगर टीचर के पास कंटेंट नहीं होगा, क्या पढ़ाना है वो चीज़ नहीं होगा, तो वो क्या पढ़ा पाएगा? नहीं, नहीं पढ़ा पाएगा ना। तो एक टीचर के एक लेसन प्लान बनाने के लिए पहले रहा ऑब्जेक्टिव्स, उसके बाद कौन सी कंटेंट में वो पढ़ाना चाहता है वो कंटेंट, तीसरा है मेथड, कौन सी मेथड वो यूज करना चाहता है वो मेथड, और फोर्थ में है इवालुएशन। इवालुएशन क्या होती है, पढ़ाने के बाद स्टूडेंट ने कितना कैच किया उसको जानने के लिए एक दो क्वेश्चन स्टूडेंट को पूछ लेता है टीचर। उसके बाद देखते हैं Advantages of lesson plan. क्या क्या Advantages है ये लेसन प्लान बनाने की, क्या क्या फायदे हैं, और इसको हम नीड एंड इम्पोर्टेंस भी बोल सकते हैं, मतलब क्या प्रयोजन है, क्या महत्व है और क्या क्या सुविधा हमें मिलती है यहाँ से। तो पहले टू गाइड और direct the teacher. Lesson plan क्या करता है, टीचर को गाइड करता है और डायरेक्शन दिखाता है टीचिंग के लिए। ये एक बहुत अच्छा Advantages है, टीचिंग के लिए गाइड करता है। दूसरा है to make teaching systematic and organise. Teaching को सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज मैनर में प्रेजेंट करने में लेसन प्लान क्या करता है, मदद करता है। To make effective time management, time management सही से करने में मदद करता है, क्योंकि अगर आपके पास प्लानिंग होगी, लेसन प्लान होगा, तो आप सही ढंग से अपनी, अपनी जो टीचिंग है उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो सही टाइम में। To stop unnecessary repetition of contents. कई बार क्या होता है ना, टीचर बार बार एक एक चीज़ को दोहराते रहते हैं, लेकिन अगर प्री प्लान्ड लेसन, लेसन होगा, आपके पास एक लेसन प्लान होगा, तो टीचर क्या करेगा, उसी प्लान के अकॉर्डिंग पढ़ाने की कोशिश करेगा, जिसके वजह से क्या होगा ना, रिपीटेशन नहीं होगा। To link new knowledge to previous knowledge, तो जो पहला नॉलेज है टीचर क्या करता है, उसको लिंक करने की कोशिश करता है। ये भी एक Advantages है, क्योंकि इसमें क्या होगा, स्टूडेंट अच्छे से रिलेट कर पाएंगे पिछली चीज़ को और आगे पढ़ने में उनको मज़ा भी आएगा। To enhance confidence of teacher, अगर प्लान होगी पास तो एग्जीक्यूट करने में क्या आएगा, कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। To enhance the effect of teaching, to use teaching aids in better and effective way. अगर प्लान होगी, लेसन प्लान होगी, तो क्या होगा, टीचर जो टीचिंग एड यूज करेगा, टीचिंग एड उसको बेटर ढंग से यूज कर पाएगा स्टूडेंट के सामने। To develop a good habit of planning before teaching, एक ये क्या करता है, एक प्लानिंग क्रिएट करता है टीचिंग से पहले, जो कि एक बहुत अच्छी Advantages है।
उसके बाद देखते हैं Constructivist Approach, ये क्या बोलता है। Constructivism is a theory of how the learner construct knowledge from experience which is unique to each individual. Constructivism ये बोलता है कि एक लर्नर कैसे अपनी एक्सपीरियंस से नॉलेज गेन करता है, जो कि हर इंडिविजुअल में अलग-अलग होता है। It, it loudly denies the traditional objectives view of knowledge. Constructivism represents a paradigm shift from behaviorism to cognitive theory. Constructivist believes that knowledge cannot be transferred from one person to another. Constructivist, अ, ये विश्वास करता है कि नॉलेज एक पर्सन से दूसरी पर्सन तक ट्रांसफर नहीं हो सकता। Knowledge is constructed by learner itself. Knowledge learner के द्वारा खुद से द्वा-, खुद के द्वारा कंस्ट्रक्ट होती है on the basis of interaction with their environment. जब वो एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्शन करता है तभी क्रिएट होती है। उसके बाद देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म। अ, कंस्ट्रक्टिविज्म का क्या-क्या नीतियाँ हैं। Knowledge is constructed rather than innate और passive absorb. Learning is an active process. उसका नीति, कंस्ट्रक्टिविज्म का नीति ये बोलता है कि लर्निंग क्या है, एक एक्टिव प्रोसेस है। All knowledge is socially constructed. Her knowledge समाज में मौजूद है, समाज में ऑलरेडी बिल्ड हुआ है। All knowledge is personal, her knowledge personal है। Learning exist in the mind. Learning जो शिक्षा होती है वो कहाँ एग्जिस्ट करती है, दिमाग में एग्जिस्ट करती है। उसके बाद देखते हैं role of teacher in constructivist classroom. जो Constructivist क्लासरूम है उसमें टीचर का रोल क्या है। Teacher creates a collaborative problem solving environment. Teacher क्या करता है, collaborative problem solving environment create करता है। Teacher acts as a facilitator to learning rather than an instructor. Teacher makes, uh, teacher makes sure he or she understands the students' pre-existing concept, uh, conceptions and guide the activity to address them and then build on them. Scaffolding is a key features of effective teaching. Scaffolding एक अच्छी features है effective teaching के लिए। Encourage student critical thinking and inquiring by asking them thoughtful, open-ended questions and encourage them to ask questions to each other. Provide enough time for students to construct their own meaning when learning something new. उसके बाद देखते हैं Constructivist model. The 5E model proposed by, uh, Roger Bybee, uh, can be conveniently implemented in science classroom. इसको जो Constructivist मॉडल है, जो 5E मॉडल है, इसको प्रपोज किया था किन्होंने, रॉजर बेबी ने। ये जो मॉडल है, this model was developed under biological science curriculum study project.
ये जो मॉडल है ये डेवलप हुआ था किसके अंडर ना, बी एस सी एस द्वारा ये डेवलप्ड हुआ था। जो फाइव ई मॉडल है, फाइव ई मॉडल का पहला ई है engage. This phase creates a connection between previous and present learning experience. जो एंगेज होता है ये क्या करता है ना, प्रीवियस नॉलेज और प्रेजेंट नॉलेज के अंदर एक एंगेजमेंट क्रिएट करता है, मतलब एक इंटरेक्शन बनाता है, एक कनेक्शन बनाता है। Students should become mentally engage in the concept process it is. इसमें क्या होती है, इसमें क्या होता है ना, स्टूडेंट क्या होते हैं, एंगेज होते हैं कॉन्सेप्ट से, प्रोसेस से एंगेज होते हैं। उसके बाद आता है explore. Engagement brings about disequilibrium, exploration initiates the process of restoring equilibrium. Teacher design some learning activities. Explore में क्या होता है ना, टीचर क्या करता है, कुछ लर्निंग एक्टिविटी डिजाइन करता है जिसमें स्टूडेंट क्या करता है, खुद की नॉलेज को एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है। उसके बाद देखते हैं explain. This phase of the five E's help student for explaining the concept they have been explored in the previous step. जो चीज़ उन्होंने प्रीवियसली एक्सप्लोर किया था उसी को एक्सप्लेन करने का मौका मिलता है ये थर्ड वाले ई में, जो कि है एक्सप्लेन। उसके बाद आता है elaborate. This phase extend students conceptual understanding and allows them to practice skill and behaviour. और आखिर में आता है evaluate. This is the last phase of the five E's encourage learner to access their understanding and abilities and lets teacher evaluate students understanding of key concept and skill development. आखिर में आता है conclusion. For teachers lesson plan are the building blocks used to help organise thoughts and information. Teacher के हिसाब से लेसन प्लान क्या होती है, एक बिल्डिंग ब्लॉक्स होती है। जैसे कि बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या करते हैं, एक एक बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या करते हैं, एक इमारत बनाता है, उसी तरह लेसन प्लान, छोटी छोटी लेसन प्लान क्या करते हैं, एक इफेक्टिव, इफेक्टिव टीचिंग को प्रमोट करता है। To be effective the lesson plan does not have to be an exhaustive document that describe each and every possible scenario, nor does it have to anticipate each and every student's response or questions. Instead, it should provide with a general outline of teaching goals, learning objectives, and means to accomplish them. It is a reminder of what we want to do and how we want to do it. उसके बाद हमने ये रेफरेंसेस लिए हैं और यहीं पे हम अपनी प्रेजेंटेशन को ख़त्म करते हैं। आपने अपनी इतनी महत्वपूर्ण समय देकर हमारी प्रेजेंटेशन को सुने, सो हमारी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।